हेलो बच्चों, इस वीडियो के अंदर हम raakh ki rassi पाठ के प्रश्न उत्तर करेंगे। सबसे पहले करेंगे हम भोला भाला। तिब्बत के मंत्री अपने बेटे के भोलेपन से चिंतित रहते थे। प्रश्न नंबर का, तुम्हारे विचार से वह किन किन बातों के बारे में सोचकर परेशान होते हैं? यहाँ पर आपको ये बताना है कि तिब्बत के जो मंत्री थे, मतलब जो लोनपोगार थे, वो अपने बेटे के बारे में क्या-क्या सोच के परेशान होते थे। तो आप इसका उत्तर लिखोगे, तिब्बत के मंत्री का बेटा बहुत सीधा साधा व भोला था। उसे होशियारी छूकर भी नहीं गई थी, इसलिए वह परेशान रहते थे कि मेरे बाद इसका क्या होगा। बच्चों, जो लोनपोगार थे ना, उनका बेटा बहुत ही सीधा साधा था और उसको बिल्कुल भी होशियारी या चालाकी वगैरह ये सब नहीं आता था। तो वो हमेशा ही सोचते थे कि मेरे बाद मेरे बेटे का क्या होगा, मतलब दुनिया तो इसको बहुत ज़्यादा बेवकूफ़ बना के निकल जाएगी और ये कभी भी कोई काम होशियारी के साथ नहीं कर पाएगा। तो बस इन्हीं सब चीज़ों को सोच के वो परेशान रहते थे कि मेरे बाद मेरे बेटे का क्या होगा। अब प्रश्न नंबर खा है, तुम तिब्बत के मंत्री की जगह होती तो क्या उपाय करती? अब यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि अगर आप लोनपोगार की जगह होते तो आप आ, उनके बेटे को सुधारने के लिए क्या काम करते। तो आप इसका उत्तर लिख सकते हो, यदि मैं उनकी जगह होती तो बेटे को बहुत प्यार व समझदारी से समझाती और समझदारी से काम करने के लिए प्रेरित करती। आ, अगर मैं लोनपोगार की जगह होती तो मैं क्या करती, मैं उनके बेटे को बहुत ज़्यादा प्यार से समझाती और बेटे से मैं कहती कि तुम सारे काम बहुत अच्छे से करो, मतलब कामों को मैं प्यार से करने के लिए प्रेरित करती उन्हें। आ, बच्चों, प्यार ही एक ऐसी चीज़ है जिससे हम जिसको भी प्यार, बहुत प्यार से कुछ चीज़ समझाएंगे ना, तो एक बेवकूफ़ इंसान को भी, एक गुस्सेदार इंसान को भी सारी चीज़ें बहुत आसानी से समझ में आ सकती हैं प्यार की वजह से। अब हम करेंगे शहर की तरफ। मंत्री ने अपने बेटे को शहर की तरफ रवाना किया। प्रश्न नंबर का, मंत्री ने अपने बेटे को शहर क्यों भेजा था? यहाँ पे आपको बताना है कि मंत्री ने अपने बेटे को क्यों भेजा था शहर में। आप इसका उत्तर लिखोगे, कारोबारी और दुनियादारी की समझ विकसित करने के लिए मंत्री ने अपने बेटे को शहर में भेजा था। लोनपोगार जो थे वो चाहते थे कि उनके बेटे में कारोबार की समझ आए, मतलब उनका बेटा सीख जाए कि काम वाम कैसे करते हैं, कारोबार कैसे करते हैं और दुनियादारी कैसी चलती है, हमें क्या काम करने चाहिए, क्या काम नहीं करने चाहिए। तो बस इन्हीं सब चीज़ों को विकसित करने के लिए, मतलब कारोबार की समझ और दुनियादारी की समझ को विकसित करने के लिए उन्होंने अपने बेटे को शहर में भेजा था। प्रश्न नंबर खा, उसने अपने बेटे को भेड़ों के साथ शहर में ही क्यों भेजा? तो आप इसका उत्तर लिखोगे, मंत्री ने अपने बेटे को शहर में ही इसलिए भेजा ताकि वहाँ की समझदारी, चालाकी, काम करने का तरीका उसके बेटे के अंदर समझदारी व चालाकी का विकास कर सकें। अब है प्रश्न नंबर गा, तुम्हारे घर के बड़े लोग पहले कहाँ रहते थे? घर में पता करो। आस पड़ोस में भी किसी ऐसे व्यक्ति के बारे में पता करो जो किसी दूसरी जगह जाकर बस गया हो। उनसे बातचीत करो और जानने की कोशिश करो कि क्या वह अपने निर्णय से खुश हैं, क्यों? एक पुरुष, एक महिला और एक बच्चे से बात करो। ये भी पूछो कि उन्होंने वह जगह क्यों छोड़ दी। अब आपको क्या करना है, अब आपको यहाँ पे बताना है कि आपके बड़े लोग पहले कहाँ पे रहते थे। फिर आपको ये भी बताना है कि उन्होंने अपने पहले रहने वाली जगह को क्यों छोड़ दिया था, क्या वो अपने इस निर्णय से खुश थे या नहीं। आपको यहाँ पे ये सब भी बताना है, ठीक है। तो आप इसका उत्तर लिख सकते हो, मेरे घर के बड़े लोग पहले गांव के अंदर रहते थे। काम की तलाश के अंदर उन्हें गांव छोड़ना पड़ा था। वह अपने इस निर्णय से खुश नहीं है क्योंकि शहरों के अंदर बहुत शोर है और उन्हें शांति पसंद है। तो बच्चों, मेरे घर के जो बड़े थे वो पहले गांव में रहते थे, फिर काम की तलाश में उन्होंने गांव को छोड़ के शहर की तरफ वो लोग आ गए। अब शहर में आने के बाद वो अपने इस निर्णय से खुश नहीं थे। क्यों? क्योंकि शहरों में काफ़ी ज़्यादा शोर होता है और गांव में शांति वगैरह होती है, तो उन लोगों को शांति पसंद थी, वो इस वजह से इस निर्णय से खुश नहीं थे। क्वेश्चन नंबर टू, जौ एक तरह का अनाज है जिसे कई तरह से इस्तेमाल किया जाता है। इसकी रोटी बनाई जाती है, सत्तू बनाया जाता है और सूखा भूनकर भी खाया जाता है। अपने घर में और स्कूल में बातचीत करके कुछ और अनाजों के नाम पता करो। अब यहाँ पे आपको अनाजों के नाम लिखने हैं, तो आप लिखोगे गेहूँ, जौ, चना, ज्वार, बाजरा और मक्का, ठीक है। अब है प्रश्न नंबर तीन, गेहूँ और जौ अनाज होते हैं और ये तीनों शब्द संज्ञा हैं। तो बच्चों, गेहूँ, जौ और अनाज, ये तीनों शब्द क्या हैं? ये तीनों शब्द हैं संज्ञा। गेहूं और जौ अलग-अलग किस्म के अनाजों के नाम हैं, इसलिए ये दोनों व्यक्तिवाचक संज्ञा हैं। तो बच्चों, जो व्यक्तिवाचक संज्ञा होता है ना, उनको हम इंग्लिश में प्रॉपर नाउन कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि गेहूं और जौ जो हैं वो अलग-अलग अनाजों के की सॉरी बच्चों, जौ और गेहूं जो हैं वो अलग-अलग अनाजों की किस्मों के नाम हैं, ठीक है। इसलिए ये दोनों क्या हो गए? ये दोनों हो गए व्यक्तिवाचक संज्ञा। अब व्यक्तिवाचक संज्ञा हम उस संज्ञा को कहते हैं जिससे हमें किसी पर्टिकुलर इंसान, किसी चीज़, किसी जानवर या किसी जगह का नाम पता चलता है, ठीक है। एक दूसरा होता है जातिवाचक संज्ञा।
अब जातिवाचक संज्ञा को हम इंग्लिश में कहते हैं कॉमन नाउन। इसमें क्या होता है, इसमें हमें किसी पर्टिकुलर इंसान, जगह, जानवर और चीज़ का नाम नहीं पता होता, ठीक है। तो इनको हम कहते हैं जातिवाचक संज्ञा, मतलब कॉमन नाउन। अब जो गेहूं और जौ हैं, इन दोनों में हमें, ये दोनों क्या हैं, ये दोनों अनाज के नाम है, ठीक है। तो इसमें हमें नाम पता चल रहे हैं गेहूं और जौ, तो ये क्या हो गए, ये हो गए व्यक्तिवाचक संज्ञा। और अनाज, अब अनाज तो कोई सा भी अनाज हो सकता है, यहाँ पे नाम नहीं बताया गया कि कौन सा अनाज है, सिर्फ अनाज लिखा हुआ है, इस वजह से अनाज शब्द जो है वो हो जाएगा जातिवाचक संज्ञा। इसी प्रकार रिमझिम व्यक्तिवाचक संज्ञा है और पाठ्यपुस्तक जातिवाचक संज्ञा है। अब बच्चों जैसे मान लीजिए एक हमने बोल दिया बुक, मतलब पाठ्यपुस्तक बोल दिया, लेकिन हमने ये नहीं बोला कि बुक का क्या नाम है, ठीक है, हमने बुक का नाम नहीं बोला, हमने सिर्फ पाठ्यपुस्तक बोल दिया, तो वो कोई सी भी किताब हो सकती है ना, तो इसलिए पाठ्यपुस्तक तो हो जाएगा हमारा जातिवाचक संज्ञा। लेकिन अगर हम इसी का हम नाम ले ले दें, हम कह दें रिमझिम पाठ्यपुस्तक, मतलब अब हमने किताब का नाम ले लिया, तो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा व्यक्तिवाचक संज्ञा। अब हम ऐसे ही ले लें मैरी गोल्ड बुक का नाम ले लें, तो वो भी हो जाएगा हमारा व्यक्तिवाचक संज्ञा। मतलब अगर हम सिर्फ पाठ्यपुस्तक बोल रहे हैं तो उससे हमें किसी नाम वाम का नहीं पता चल रहा है कि हम कौन सी किताब की बात कर रहे हैं, तो इसलिए वो हो जाएगा जातिवाचक। लेकिन अगर हम किताब का नाम ले लें, किसी भी किताब का नाम ले लें, तो वो हो जाएगा व्यक्तिवाचक। अब प्रश्न नंबर का है, नीचे दी गई संज्ञाओं का वर्गीकरण इन दो प्रकार की संज्ञाओं में करो। अब नीचे आपको चीज़ें दी गई हैं, मतलब कुछ जगह, चीज़ें, इन सब के नाम दिए गए हैं। अब आपको क्या करना है, आपको इनमें से व्यक्तिवाचक को अलग छांट के लिखना है और जातिवाचक को अलग छांट के लिखना है। तो आप इसका उत्तर लिखोगे, जो व्यक्तिवाचक संज्ञा है वो है ले, खिचड़ी, शेरवानी, तांबा, ठीक है। और जातिवाचक क्या हो जाएंगे, धातु, भोजन, वेशभूषा और शहर। प्रश्न नंबर खा, ऊपर लिखी हर जातिवाचक संज्ञा के लिए तीन तीन व्यक्तिवाचक संज्ञाएं खुद सोचकर लिखो। अब आपको क्या करना है कि आपने जो चीज़ें छांटी थी उनमें से जो जो जातिवाचक संज्ञा है उनके लिए आपको तीन तीन व्यक्तिवाचक संज्ञाएं खुद सोच के लिखनी है। तो यहाँ पे मैंने आपको एग्जाम्पल दिया है। तो बच्चों जातिवाचक क्या थे, धातु, भोजन, शहर और वेशभूषा, है ना। तो धातु तो हो गया जातिवाचक। तो अब आप इसको जब व्यक्तिवाचक करोगे तो आप लिखोगे सोना, चांदी, तांबा, ठीक है। आप और किसी भी धातु का नाम लिख सकते हो। भोजन में आप लिखोगे रोटी, दाल, चावल। रोटी, दाल, चावल ये क्या हो गए, ये हो गए व्यक्तिवाचक। शहर में आप लिख दोगे दिल्ली, जयपुर और गाज़ियाबाद।
वेशभूषा मतलब कपड़ों को हम कहते हैं, तो क्या लिख दोगे? कुर्ता, पजामा और साड़ी। कुर्ता, पजामा, साड़ी क्या हो गया? ये हो गया व्यक्तिवाचक संज्ञा। क्यों? क्योंकि इसमें आपको ये बताया जा रहा है ना कि कपड़ा कौन सा कपड़ा है, किस कपड़े की बात हो रही है, कुर्ते की, पजामे की, साड़ी, इन सब कपड़ों की बात हो रही है ना, तो इसलिए ये हो जाएगा व्यक्तिवाचक। अब हम करेंगे तुम शेर मैं सवा शेर। अब पॉइंट वन, इस लड़की का तो कभी लोहा सॉरी बच्चों, इस लड़की का तो सभी लोहा मान गए, था ना सचमुच नहले पर दहला, तुम्हें भी यही करना होगा। तो बच्चों यहाँ पे एक क्लास एक्टिविटी है, मतलब एक तरीके का गेम है जिसको आप अपने फ्रेंड्स के साथ या अपने क्लासमेट्स के साथ खेल सकते हो, ठीक है। तो इस प्रश्न का कोई उत्तर नहीं होगा, ये सिर्फ एक सिंपल गेम है जिसको आप अगर खेलना चाहो अपने फ्रेंड्स के साथ या अपने क्लासमेट्स के साथ तो आप इसको खेल सकते हो। अगर आपको खेलना होगा तो आप इसको पढ़ लीजिएगा कि कैसे खेलना है आपको। अब है प्रश्न नंबर दो, मंत्री ने बेटे से कहा, पिछली बार भेड़ों के बाल उतारकर बेचना मुझे ज़रा भी पसंद नहीं आया। क्या मंत्री को सचमुच ये बात पसंद नहीं आई थी? अपने उत्तर का कारण भी बताओ। अब आपको ये बताना है कि मंत्री ने अपने बेटे से कहा था कि तुमने जो पिछली बार भेड़ों के बाल उतार कर बेच दिए थे ना, वो मुझे बिल्कुल भी ये बात तुम्हारी बिल्कुल भी पसंद नहीं आई थी। तो अब आपको यहाँ पे बताना है कि ऐसा क्या सच में था, क्या मंत्री को सच में ये बात पसंद नहीं आई थी, और अगर नहीं पसंद आई थी तो क्यों नहीं पसंद आई थी, आपको इसका कारण भी बताना है। तो आप इसका उत्तर लिखोगे, मंत्री को अपने बेटे का काम पसंद आया था, लेकिन जब उन्हें ये पता चला कि उनका दिया हुआ काम उनके बेटे की जगह किसी और ने करा है, तो इस कारण उन्होंने अपने बेटे के काम को नापसंद कर दिया। अब बच्चों क्या था कि मंत्री को ये काम तो पसंद आया, ठीक है, उन्हें अपने बेटे का भेड़ों पे से बाल उतार कर बेचना, उन्हें ये चीज़ पसंद तो आई थी, लेकिन जब उन्हें ये पता चला कि उनका दिया हुआ काम उनके बेटे के बजाय किसी और ने करा है, तो तब इस बात को जानने के बाद उन्होंने अपने बेटे के काम को नापसंद कर दिया था। क्यों? क्योंकि वो ये चाहते थे कि उनका बेटा जो है वो खुद से होशियार बने, वो खुद से होशियारी के काम करे, ना कि उसकी जगह कोई दूसरा काम करे, ठीक है। मंत्री खुद के बेटे को बहुत अक्लमंद और होशियार बनाना चाहते थे, इसलिए जब उन्हें पता चला कि उनका दिया हुआ काम उनके बेटे की बजाय किसी और ने करा है, तो इस कारण उन्होंने अपने बेटे के काम को नापसंद कर दिया था।
अब हम करेंगे सींग और जौ। पहली बार में मंत्री के बेटे ने भेड़ों के बाल बेच दिए और दूसरी बार में, सॉरी बच्चों, और दूसरी बार में भेड़ों के सींग बेच डाले। जिन लोगों ने ये चीज़ें खरीदी होंगी उन्होंने भेड़ों के बालों और सींगों का क्या किया होगा, अपनी कल्पना से बताओ। अब आपको बताना है कि जो भेड़ों के बाल होते हैं उनका और भेड़ों के जो सींग होते हैं उनका लोग क्या काम करते हैं, मतलब जो खरीदने वाले इन सब चीज़ों को खरीदते हैं वो आखिर इन सब चीज़ों का करते क्या हैं खरीदने के बाद। तो आप इसका उत्तर लिखोगे, भेड़ों के बालों से ऊन और सींगों से सजावटी सामान बनाया जाता है। जिन लोगों ने ये चीज़ें खरीदी होंगी उन्होंने भी इसका यही इस्तेमाल किया होगा। तो बच्चों जो भेड़ों के बाल होते हैं ना उनसे ऊन बनती है और सींगों से क्या बनता है, सींगों से सजावटी सामान बनता है, ठीक है। तो अब जिन लोगों ने ये सामान खरीदा होगा उन्होंने भी यकीनन इस सब सामान का यही चीज़ें बनाई होंगी, मतलब भेड़ों के बालों से उन्होंने ऊन बनाई होगी और भेड़ों के जो सींग होते हैं उससे सजावटी सामान बनाया होगा। बात को कहने के तरीके। प्रश्न नंबर एक, नीचे कहानी से कुछ वाक्य दिए गए हैं, इन बातों को तुम और किस तरह से कह सकती हो। अब नीचे कुछ बातें लिखी हुई हैं, आपको ये बताना है कि आप इन बातों को और किस तरह से कह सकते हैं। तो बच्चों ये जो लिखा है चैन से ज़िंदगी चल रही थी, आप इसको किस तरह से लिख सकते हो, आप इसको और इस तरह से लिख सकते हो, ज़िंदगी आराम से कट रही थी। फिर है होशियारी उसे छूकर भी नहीं गई थी, आप इसको कैसे कह सकते हो, आप कह सकते हो वह बिल्कुल होशियार नहीं था। फिर है मैं इसका हल निकाल देती हूँ, आप इसको कैसे लिख सकते हो, आप लिख सकते हो मैं इसका उपाय बता देती हूँ। फिर है आखिर उनकी अपनी चालाकी धरी रह गई, तो आप इस बात को कै-, कैसे कह सकते हो, आप कह सकते हो उनकी चालाकी किसी काम नहीं आई। अब है लोनपोगार का बेटा होशियार नहीं था। प्रश्न नंबर का, होशियार और चालाक में क्या फ़र्क होता है, किस आधार पर किसी को तुम चालाक या होशियार कह सकती हो। इसी प्रकार भोला और बुद्धू के बारे में भी सोचो और कक्षा में चर्चा करो। अब सबसे पहले यहाँ पे आपको होशियार और चालाक में फ़र्क बताना है, ठीक है। फिर आपको बुद्धू और भोले के बारे में फ़र्क बताना है। तो आप इसका उत्तर लिखोगे, होशियार का अर्थ है समझदार। बच्चों होशियार हम उसे कहेंगे जो समझदार होगा। होशियार व्यक्ति हर काम होश से करता है, वह काम को जल्द जल्दी में नहीं करता। अब बच्चों जो होशियार होते हैं ना, होशियार का अर्थ होता है समझदार। हम होशियार व्यक्ति उनको कहेंगे जो हर काम को होश से करते हो, काम को करने में वो जल्दी नहीं करते हो, ठीक है। फिर है चालाक का अर्थ है चतुर। चालाक व्यक्ति चालाकी से अपना काम निकालता है, इसके लिए वह हर युक्ति अपना सकता है, फिर वह अच्छी हो या बुरी। अब जो बच्चों चालाक लोग होते हैं ना, चालाक लोग क्या करते हैं, चालाक लोग अपना काम निकलवाना चाहते हैं हर इंसान से। अब उन्हें अपना काम निकलवाने के लिए चाहे अच्छी हरकतें करनी पड़े या बुरी हरकतें करनी पड़े, अच्छे तरीके अपनाने पड़े या बुरे तरीके अपनाने पड़े, वो अपना काम हर किसी से निकलवा लेते हैं और वो ये नहीं देखते कि वो अच्छे तरीके से निकलवा रहे हैं या बुरे तरीके से निकलवा रहे हैं। तो चालाक का अर्थ होता है चतुर। वैसे आम बोलचाल में लोग होशियार और चालाक को एक ही रूप में लेते हैं, परंतु ऐसा नहीं है। बच्चों आपने कई बार देखा होगा अपने बड़े लोगों के मुंह से या, या आसपास के लोगों के मुंह से कि लोग क्या करते हैं कि वो चालाक और होशियार इन दोनों शब्दों का मतलब वो एक ही समझते हैं। उन्हें ये नहीं पता होता कि होशियार किसके लिए इस्तेमाल करना है या चालाक किसके लिए इस्तेमाल करना है। वो दोनों शब्दों का इस्तेमाल एक ही तरह के व्यक्ति के लिए कर देते हैं, जबकि इन दोनों शब्दों के अर्थों में बहुत ज़्यादा फ़र्क है और ये दोनों शब्द अलग-अलग हैं। होशियार हम उसे कहेंगे जो समझदार हो और चालाक हम उसे कहेंगे जो चतुर हो। अब है जो सीधा साधा होता है उसे भोला कहते हैं। भोला व्यक्ति चालाक नहीं होता। अब जो इंसान बहुत सीधा साधा होता है ना, उसको हम भोला कहते हैं और जो भोला इंसान होता है उसके अंदर चालाकी बिल्कुल भी नहीं होती। फिर बुद्धू का अर्थ बेवकूफ़ होता है, उसे किसी प्रकार का ज्ञान नहीं होता है। अब बुद्धू हम किसको कहेंगे? बुद्धू हम उसको कहते हैं जो बेवकूफ़ होता है, मतलब जिसको किसी चीज़ के बारे में पता ही नहीं होता है, उसको हम बुद्धू कह, कहेंगे। अब, अब जो लोग होते हैं वो क्या करते हैं, वो भोले को और बुद्धू को एक ही समझते हैं। मतलब वो कब किसी भी इंसान को अगर उन्हें भोला कहना होता है तो वो उसको बुद्धू कह देते हैं और किसी को बुद्धू कहना होता है तो भोला कह देते हैं। मतलब वो बुद्धू और भोला इन दोनों शब्दों को भी वो एक समझते हैं, जबकि इन दोनों शब्दों का अर्थ अलग-अलग होता है और ये अलग-अलग व्यक्तियों के लिए इस्तेमाल होता है। जो सीधा साधा होता है उसको हम कहेंगे भोला और जो बेवकूफ़ होता है, जिसको कुछ नहीं आता जाता, उसको हम कहेंगे बुद्धू। अब है प्रश्न नंबर खा, लड़की को तुम समझदार कहोगी या बुद्धिमान, क्यों? अब आपको बताना है कि जो लड़की थी आप उसको समझदार कहोगे या बुद्धिमान कहोगे या दोनों कहोगे, और जो भी कहोगे वो आप क्यों कहोगे, आपको ये भी बताना है। तो आप इसका उत्तर लिखोगे।
लड़की को हम समझदार तथा बुद्धिमान दोनों कहेंगे। लड़की ने लड़के की सहायता करने से पहले उसकी हर बात समझदारी से सुनी। उसके बाद बड़ी बुद्धिमानी से उस समस्या का बिल्कुल उचित हल निकाला। अब बच्चों क्या है, हम लड़की को समझदार भी कहेंगे और बुद्धिमान भी कहेंगे। समझदार इसलिए क्यों? क्योंकि उसने बहुत ही समझदारी के साथ लड़के की पूरी बात सुनी थी। उसने सुना था कि प्रॉब्लम क्या है, ठीक है। समझदारी से बात सुनने के बाद उसने उस बात का जो हल था वो बहुत ही बुद्धिमानी से निकाला था, ठीक है। इस वजह से हम उसको बुद्धिमान भी कहेंगे और समझदार भी कहेंगे। अब हम कह सॉरी बच्चों, अब हम पढ़ेंगे नाम दो। कहानी में लोनपोगार के बेटे और लड़की को कोई नाम नहीं दिया गया है। नीचे तिब्बत में बच्चों के नामकरण के बारे में बताया गया है। ये परिचय पढ़ो और मनपसंद नाम छांटकर बेटे और लड़की को कोई नाम दो। अब यहाँ पे आपको नीचे एक छोटा सा पैराग्राफ दिया गया है जिसके अंदर हमें तिब्बत में जो बच्चे होते हैं उनके नामकरण के बारे में बताया गया है, ठीक है। आपको पहले इसको पढ़ना है और फिर इसके अंदर कई नामों का जिक्र है। आपको अपनी मनपसंद के हिसाब से, मतलब जो भी नाम आपको अच्छा लगे, आपको लड़के को भी नाम देना है और लड़की को भी नाम देना है। क्यों? क्योंकि कहानी के अंदर उन दोनों का नाम का जिक्र नहीं, सॉरी बच्चों, क्योंकि कहानी के अंदर उन दोनों के नाम का कोई जिक्र नहीं है। तो हम पढ़ते हैं ना नायेमा, डावा, मिघमार, लाखपा, नूखू, फू, दोरजे। ये क्या है? कोई खाने की चीज़ या घूमने की जगहों के नाम? नहीं जी, ये है तिब्बत, सॉरी बच्चों, ये है तिब्बती बच्चों के कुछ नाम। ये सारे नाम तिब्बत में शुभ माने जाते हैं। नईमा नाम दिया जाता है रविवार को जन्म लेने वाले बच्चे को। अब जितने भी मैंने आपको नाम ऊपर पढ़ के बताए थे, ये सब नाम जो होते हैं ये तिब्बत में बच्चों के नाम रखे जाते हैं, ठीक है। और ये सारे नाम तिब्बत में बच्चों के लिए बहुत शुभ माने जाते हैं। अभी जो नईमा नाम है ये उस बच्चे को दिया जाता है जो संडे के दिन पैदा होता है। मानते हैं कि इससे बच्चे को उस दिन के देवता सूरज जैसी शक्ति मिलेगी और जब जब उसका नाम पुकारा जाएगा ये शक्ति बढ़ती जाएगी। अब, अब बच्चों जो नईमा नाम है ये किसको दिया जाता है? जो बच्चे संडे में पैदा होते हैं। उनका मानना यह है कि ये जो बच्चे जो संडे में पैदा होते हैं उसमें उन्हें जो सूरज देवता हैं उनकी शक्ति मिलेगी और जब नाम को बार बार पुकारा जाएगा तो शक्ति जो है वो बढ़ती ही चली जाएगी।
सोमवार को जन्म लेने वाले बच्चों का नाम डावा रखा जाता है। ये लड़का लड़की दोनों का नाम हो सकता है। अब जो बच्चे मंडे में पैदा होते हैं उनका नाम क्या रखा जाता है? डावा। लड़कों का भी हो सकता है और लड़कियों का भी। तिब्बती भाषा में डावा के दो मतलब होते हैं, सोमवार और चांद। अब जो तिब्बती लैंग्वेज है उसके अंदर डावा के दो मतलब हैं, एक है सोम, एक, एक मतलब है मंडे मतलब सोमवार और दूसरा है चांद। यानी डावा चांद जैसी रोशनी फैलाएगी और अंधेरा दूर करेगी। मतलब जिसका भी नाम डावा रखा जाता है उसका, उसके लिए ये माना जाता है कि जिसका नाम डावा रखेंगे वो चांद जैसी रोशनी को फैलाएगा और अंधेरे को दूर करेगा। तिब्बत में बुद्ध के स्त्री पुरुष रूपों पर भी नामकरण करते हैं। खासकर डोलमा नाम बहुत मिलता है। ये बुद्ध के स्त्री रूप तारा का ही तिब्बती नाम है। अ, बच्चों, अ, जो तिब्बत में जो बच्चे वेडनेसडे में पैदा होते हैं ना, उनके भी नाम रखे जाते हैं। अब डोलमा नाम जो है, डोलमा नाम भी वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मशहूर है तिब्बत के अंदर। अ, तो जो सबसे पहले प्रश्न पूछा गया था कि आपको लड़के का नाम रखना है और लड़की का नाम रखना है, तो आप इसका उत्तर लिखोगे लोनपो गार के बेटे का नाम नूखू व लड़की के लिए डावा नाम उचित लगता है। लड़के के लिए हमने रख दिया नूखू और लड़की के लिए क्या रखा हमने, लड़की के लिए हमने रख दिया डावा। तो बच्चों आपके प्रश्न उत्तर इतने ही थे। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी और समझ में आई हो। अगर वीडियो अच्छी लगी और समझ में आई तो हमारे चैनल लिटिल चैम्प्स को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दें ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो डालूँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए।